पूल गोबी संकर किसम है पूसा कार्तिक शंकर जो कि मध्धे अक्टूबर से मध्धे नॉमबर तक अलग अलग समय में तयार हो सकती है बुआई के हिसाब से ये चार मुखे किसमे हैं जो पूसा संस्थान की हैं अगेती फूल गोबी की उतपादन के लिए पूत तयारी एक महत्वपून आयाम है और इसके लिए जगें का चुनाव विशेश रूप से करना चाहिए इसके लिए ध्यान रखें कि एक तो जल भरावाले स्थिती की जगें नहीं हो दूसरी ऐसी कोई जगें ना लें जिसमें कोई कीड़े या दिमक की समस्या हो ऐसी जगें का चुनाव करने के बाद में उस भूमे का उपचार करना अनिवारी है और इसके लिए पॉइंट तीन परतिसत कैप्टान का गोल बना करके उस जगें को ड्रेंचिंग कर दें और जो जैवी खेती करते हैं वो लगबग सो किलो सड़ी हुई गोबर की खाद में एक किलो ट्राइकोडर्मा मिला करके साथ आर दिन रखें और फिर उसके बाद उस जगें में मिला करके उसकी अच्छे से जुताई कर लें जुताई के बाद में लगबग तीन से पांच मीटर लंबी और 45 सेंटिमेटर से ले करके एक मीटर चोड़ी बैड बनाएं जो कि 15 सेंटिमेटर से 20 सेंटिमेटर उठी हुई होनी चाहिए और उसके दो बैड के बीच में लगबग एक फिट का दायर फासला रखें जिससे निराई गुडाई करने में या फिर जल निकासी में के समय आसानी रहे साथी साथ बीच उपचार करना अनिवारिया है इसके लिए 2 ग्राम बाविस्टिन पर 3 किलो बीच के दर से उपचारित करें अब एक हेक्टर के लिए अगेती फूल गोबी में यदि हम बीच की मातरा देखें तो 600 ग्राम से साथ सो ग्राम बीच की आवसिकता होती है बीच उपचारित करने के बाद में बैड के उपर बुवाई के लिए तयारी करें बैड को उसके लिए लगबग 5-7 से दूरी पर 1-1.5 इंची गहरी लाइने बनाएं पंक्तियां बनाएं उन लाइनों के अंदर बुवाई करें और लगबग ध्यान रखें कि ज्यादा घना भी बीच ने डले ने तो घना बीच दलने से पोधे अच्छे नहीं बनते हैं उसके बाद में एक बाद का ध्यान रखें कि सड़ी हुई गोबर के खाद और दो गराम बाविस्टिन परती किलो गोबर के खाद के हिसाब से एक मिक्स्चर बना करके उन पक्तियों को ढखें और उसके उपर सुखी घास जरूर डालें सुखी घास डालने के बाद में उस पर पानी डालें सुबह स्याम और तीन-चार दिन बाद में लगभग जर्मिनेशन आ जाता है उस टाम धीरे-दीरे साइकाल के समय सुखी घास को हटाएं और दो गराम बाविस्टिन परती लीटर के हिसाब से घोल बना करके इसके बाद में जब थोड़ा सा समय और हो जाता है तो ध्यान रखें कि कुछ बीमारी आने लग जाती है उसमें सबसे मैटोपून है डेंपिंग ओफ इस जिसको हम अर्दर गलन भी कहते हैं इसमें क्या होता है कि पोदा उपर से ठीक दिखते हैं पतियां लेकिन सतय के पा उसके बचाव के लिए इंडोक्सिक एक एमल परती लीटर के हिसाब से छिड़काव करें पगेती फूल गोबी की पोद है वो लग बग चालिस से पैंतालिस दिन में तयार हो जाती है एक बात और ध्यान रखने वाली बात है कि आज कल जून जुलाई का महीने में अधिक ग समस्या लगती है जमाओ के समय तो प्लास्टिक सीट से डखें जब थोड़े बड़े हो जाते हैं उसके बाद प्लास्टिक से डखने की जूरत नहीं पड़ती कि उसमें बारिस से कोई समस्या नहीं होती है